हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो स्वागत है एक और वीडियो के साथ। तो सभी लोग वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। जैसा कि आप सभी को पता है कि यूजीएससी का रजिस्ट्रेशन चालू हो चुका है और रजिस्ट्रेशन का डेट है दस मई से दस जून तक, ठीक है। मतलब कि एक मंथ का टाइम दिया गया है और उस मंथ में आपको अच्छे तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है। अगर कोई भी गलती आप करते हो रजिस्ट्रेशन करने वक्त तो उसका एडिटिंग का भी टाइम दिया गया है आपका बारह तारीख से तेरह तारीख तक, ठीक है। फिर उसके बाद पंद्रह तारीख को आपका मेरिट लिस्ट आएगा और मेरिट लिस्ट आने के बाद यूजीएससी का रैंक आएगा, वही मेरिट लिस्ट होता है, और उसके बाद आपका चॉइस फिलिंग चालू होगा। तो कैसे कितने परसेंटाइल है तो कितने रैंक बनेंगे आपके यूजीएससी का, बहुत सारे बच्चों का मन में होगा कि भैया मेरा नब्बे परसेंटाइल है, पंचानवे परसेंटाइल है, तो मेरा रैंक कितने बनेंगे ऑल बिहार में, ठीक है। तो यूजीएससी के रैंक कितने बनेंगे बहुत सारे बच्चों का मन में होगा। तो सबसे पहले सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो और वीडियो को पूरा देखना, तभी आपको समझ में आएगा कि आपके रैंक कितने बनेंगे और उतने रैंक पे कॉलेज मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो सबसे हम लोग सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जिन बच्चों का नब्बे से निन्यानवे परसेंटाइल तक है जेईई मेंस में, उनके रैंक कितने बनेंगे। देखो उनके रैंक जो बनेंगे एक से पचास रैंक तक बनेंगे यूआर रैंक, ठीक है। मैं और कैटेगरी रैंक की बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ यूआर रैंक की बात कर रहा हूँ। यूआर रैंक आपका बनेगा एक से पचास तक, जिनका नब्बे से निन्यानवे परसेंटाइल तक रहेगा, ठीक है। और जिन बच्चों का अस्सी से नब्बे परसेंटाइल तक रहेगा उनका जो रैंक बनेगा पचास से तीन सौ तक बनेगा, ठीक है। पचास से तीन सौ तक आपका रैंक बनेगा यूजीएससी का, ठीक है। और जिन बच्चों का सत्तर से अस्सी परसेंटाइल है उनको भी उनका जो रैंक बनेगा उनका बनेगा तीन सौ से एक हज़ार तक रैंक बनेगा, ठीक है। सत्तर से अस्सी परसेंटाइल वालों को तीन सौ से एक हज़ार तक रैंक बनेगा। और जिन बच्चों का साठ से सत्तर परसेंटाइल तक है उनका बनेगा एक हज़ार से सत्ताईस सौ तक यूजीएससी रैंक बनेगा, ठीक है। और जिन बच्चों का पचास से साठ परसेंटाइल है उनको बनेगा, उनका रैंक बनेगा पंद्रह सौ से छत्तीस सौ तक रैंक बनेगा, ठीक है। क्या बनेगा? पंद्रह सौ से छत्तीस सौ रैंक बनेगा। और जिन बच्चों का चालीस से पचास परसेंटाइल है उनका बनेगा दो हज़ार से पैंतालीस सौ तक यूजीएससी रैंक बनेगा, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि जिन बच्चों का तीस से चालीस परसेंटाइल है तो उनके रैंक कितने बनेंगे यूजीएससी का। उनके रैंक जो बनेंगे तीन हज़ार से छप्पन सौ तक यूजीएससी रैंक बनेंगे, ठीक है। जिनके बीस से तीस परसेंटाइल के बीच में है उनका चार हज़ार से पैंसठ सौ तक रैंक बनेंगे। और जिनके बीस से दस परसेंटाइल तक है उनके पैंतालीस सौ से पचहत्तर सौ तक रैंक बनेंगे। और जिनके एक से दस परसेंटाइल तक है उनको पाँच हज़ार से नौ हज़ार तक रैंक बनेंगे। तो मैंने जिक्र कर लिया कि कितने परसेंटाइल पे कितने रैंक बनेंगे। हाँ, अब ये भी बहुत सारे बच्चों का मन में क्वेश्चन है कि भैया कितने रैंक तक हमको कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है, कितने रैंक तक हमको Bihar engineering में कोई भी ब्रांच मिल जाएगा, कोई भी कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको एक से दस तक, ठीक है, मतलब कि अगर आपके एक से निन्यानवे परसेंटाइल के बीच में कितने भी परसेंटाइल हैं होंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट है कि बिहार में इंजीनियरिंग कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। मतलब एक से नब्बे परसेंटाइल, निन्यानवे परसेंटाइल में से जितने भी परसेंटाइल है, दो परसेंटाइल है या पचास परसेंटाइल है या साठ परसेंटाइल है, तो आपको कोई ना कोई कॉलेज, कोई ना कोई ब्रांच मिल जाएगा। लेकिन अगर आप चाहोगे कि मेरे परसेंटाइल, आपके परसेंटाइल कम हैं और आपको कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग मिल जाए, तो ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अगर आपके परसेंटाइल अच्छे रहेंगे, जैसे कि अगर आपके परसेंटाइल तीस परसेंटाइल से ऊपर रहेंगे तो आपको कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग अलॉट हो सकता है। लेकिन अगर आपके परसेंटाइल कम रहेंगे तीस परसेंटाइल से, तो आपको सिर्फ इलेक्ट्रिकल, ई सी ई और मैकेनिकल मिल सकता है, ठीक है। तो रैंक के बारे में हम लोग बता दिया कि अगर आपके JEE mains के परसेंटाइल इतने हैं तो इतने इतने रैंक बनेंगे। I hope आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और जो बच्चे को लग रहा है, चाहे बहुत सारे मन में डाउट है और उनको बहुत सारे कंफ्यूजन हो रहे हैं, तो प्लीज़ हमारा पेड काउंसलिंग ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए फटाक से। मात्र एक सौ उनचास में हम लोग सारा चीज़ कर रहे हैं, ठीक है। रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, चॉइस फिलिंग कर रहे हैं, प्लस में मेंटोरशिप कर रहे हैं, प्लस में एक स्पेशल ग्रुप बना है जो आपका व्हाट्सअप ग्रुप है, जिसमें आप हमेशा डाउट पूछ सकते हो, ठीक है। और भी बहुत सारी सुविधाएं हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, आप कॉल कर सकते हो जब आपको कोई भी डाउट हो तब, ठीक है। तो जल्दी से सभी लोग ज्वाइन कर लो ताकि आपको कम परसेंटाइल भी है तो अच्छा कॉलेज मिल जाए और ज़्यादा परसेंटाइल भी है तो अच्छा कॉलेज मिल जाए। तो I hope आप सभी को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।